रामगरताल थाने की पुलिस ने हत्ता का अप्रयास करने के आरोप में पुलिस का स्टड़ी रिमान्ड लेकर अभियूगत की निशान देही पर हतियार बरावत किया है जिसके संबंद में रामगरताल थाना प्रभारी शशी भूशड राय ने बताया कि 29 मार्च को रामगरताल थाना छेत्र में शशी मौली शुकला के उपर फाइरिंग की गई थी जो की कजाकपुर मुहला में अपना मकान निर्माण करवा रहे थे तभी पहले की रंजिश को लेकर ग्राम कनाईल के अर्पिच शुकला ने अपने साथियों के साथ असलहे से लैस होकर उनके उपर फाइरिंग किये जिसके संबंद में थाना रामगरताल पर मुकदमा पंजी कृत हुआ विवेशना के क्रम में अर्पिच शुकला ने नियायले में सरिंडर कर दिया जिसको नियायले से कस्टडी रिमान लेकर उसकी निशान देही पर एक पिश्टल दो जिन्दा कार्थूस परामत किया गया है जिसको जेल फेज दिया गया बरामत करने वाली पुलिस टीम में रामगरताल थाना प्रभारी शशी भूशड राय उपने किरिच्चक दिगविजय सिंग परमार सहीत अने लोग शामिल रहे